हेलो वेलकम बैग आज यहां पर मैं लेकर आ गया हूं मोटो का G24 पावर फोन का गेमिंग रिव्यू यह जो फोन क्लाउड दॉनलोड है तो यहांप डाउनलोड करना पड़ेगा और डाउनलोड करने के बाद यहां पर देख सकते हैं HD का हाई ग्राफिक भी आपको इस फोन में सेटिंग मिल जाता है तो चले गेमिंग को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या experience रहता है तो सबसे पहले यहां पे टीडियम गेम प्ले करेंगे 15 मेंट के लिए और फोन का जो हीट है अभी 32 है इस फोन में जाहिरो भी मिलता है तो जाहिरो मैं प्ले ने करता हूं तो अभी नॉर्मल गेम प्ले करते हैं हुआ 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 तो गाइस गेम खेलते गोई 15 में पूरा हो चुका है और 15 में यहां पे आप देख सकते हैं 97 चार्ज है मतलब 3 परसेंट बैटरी ड्रेन होता है और हीत की बात के तो रूम ट्रम लेचर 27 ही है और फोन की बात के लेट तो यहां पर देखे थर्टी नाइन चल गया मतलब दोस् चेंज करकी gameplay करेंगे वो आगे बताते हैं बाकि दोस्तों गेम का experience जो है इस ग्राफिक में काफी मस देखने को मिला है कहीं भी frame drop देखने को नहीं मिला कोई भी lag अभी तक देखने को नहीं मिला है बाकि दोस्तों अभी जो ग्राफिक की बात करें तो यहाँ पर देखिए smooth का ultra तो मैं play कर चुका हूँ अब दोस्तों यहाँ बैलेंस का ultra gameplay करते हैं 15 मिट के लिए और देखते हैं इस ग्राफिक में क्या experience रहता है lag वगरा करता है या नहीं करता है कर दो यहां पर पंदर मिट और पूरा हो चुका है गेम खिलते हुए और gaming experience काफी मस्ट देखने को मिला है यहां पर दोस्तों यहां पर दोस्तों यहां पर दोस्तों यहां पर देखने को मिल रहा है मतलब दोस्तों फोन आप अगर गेमिंग के लिए लेते हैं या फिर आप अगर मल्टिटाक्स वारा करते हैं तो आपको यहां पर हीटिंग इसू देखने को मिलेगा इस फोन में यहां पर देख सकते हैं बाकी आपके पास अगर स्वेट्व अहीं में जोरो बता कि आपका फोन हीट होड़ा या नहीं हो रहा है और गेमिंग किस तरीके से चल रहा है कनमेंट कर सकते हैं अभी जो ग्राफिक सेट करेंगे वो HD का हाई ग्राफिक में गेम प्ले करेंगे और इस या क्या एंगल मैप में अभी में गेम प्ले करने वाले हैं और देखते हैं क्या experience रहता है हौर राफिक सेज़ोर्णाय करेंगे सेड़ेब करैंगे दोस्फषण Lak승 ऊचार राफिक राफिक I'm recalling a teammate Let's go तो कैसे यहाँ पे गेम प्ले करते हुए 30 मिर्ट पूरा हो चुका है और बैटरी यहाँ पे आप देख सकते हैं 88% चार्ज है मतलब दोस्तों एक घंटा आप अगर इस फोन में गेम प्ले करते हैं तो आपका 12% कदर बैटरी डेन होगा और हीट की बात के तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 40 के ऊपर यहाँ पे हीट देखने को मिल जाता है बाकि दोस्तों TDM में थोड़ा ज़्यादा ही हीट होता है और 40 के ऊपर हीट होने के कारण दोस्तों यहाँ पे मैं बताऊँगा कि आप अगर इस फोन को गेम के ले लेना चाहते हैं तो यह फोन हीट होगा तो यह चीज़ देख के लिजएगा बाकि इसमें बैटरी वैकप काफी अच्छा है 33 वाट का चार्जिंग अडप्टर मिल जाता है और गेमिंग की बात के तो HD में दोस्तों यहाँ पे थोड़ा फ्रेम डॉप देखने को मिल जाता है HD सेटिंग में ओके तो आप अगर इस अप्षिन मिल जाता है इस फोन में